जय हिंद दोस्तों। दोस्तों आज बड़ी खबर आई है, झारखंड स्टेट से सेना भर्ती रैली 2020 आ चुकी है, जो 24 जिलों के लिए सेना भर्ती रैली है। इसके लिए फॉर्म अप्लाई है, आपको 5 फरवरी से 20 मार्च तक आप फॉर्म अप्लाई कर सकते हो। और जो रैली है वो 5 अप्रैल से 18 अप्रैल 2020 के अंदर ये होनी है। ये न झारखंड Ranchi ARO है, वहाँ से जो नोटिफिकेशन जारी हो चुका है। तो जो झारखंड के 24 ज़िले हैं उनके लिए सेना भर्ती रैली आ चुकी है। तो दोस्तों देखते हैं जो झारखंड है, Ranchi ARO है, वहाँ से यह सेना भर्ती रैली का पूरा नोटिफिकेशन, इसमें आपकी योग्यता और आयु कितनी है और एज कितनी है, उसके आधार पर आप फॉर्म अप्लाई कर सकते हो या नहीं, इसके बारे में। तो दोस्तों तो दोस्तों जॉब अलर्ट है, राज्य भर के छात्रों के लिए देश का सेवा देने का मौका, शारीरिक दक्षता के बाद होगी लिखित परीक्षा। यानी 5 अप्रैल से 18 अप्रैल तक मोहराबादी में सेना भर्ती रैली होगी, जो ग्राउंड है वहाँ पे ये सेना भर्ती रैली होगी, जो 5 फरवरी से 20 मार्च तक यानी आप रजिस्ट्रेशन ऑनलाइन कर सकते हो। 21 मार्च से 4 अप्रैल तक आपकी जो एडमिट कार्ड है वो ईमेल आईडी पर भेज दिए जाएंगे। और 24 जिलों के योग्य पुरुष अभ्यर्थियों के लिए रैली में शामिल हो सकते हैं। तो दोस्तों यह है जो प्रेस नोट जारी हुआ है, इसमें यह जो रैली है उसके बारे में संपूर्ण जानकारी दी गई है। और इसके बाद में जो भारतीय सेना की ऑफिशियल वेबसाइट है उस पर भी इसकी जो नोटिफिकेशन है वो भी हम आपको दिखाएंगे। तो दोस्तों इससे पहले हमारे चैनल पर आप पहली बार आए तो प्लीज़ हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लो और जो पास में बेल आइकन दिखता रहे उसे प्रेस कर लो, ताकि आर्मी से जुड़ी हर खबर आपको मिलती रहेगी। तो दोस्तों हमारे चैनल का नाम है study with all Indian army. आप सर्च करके इससे भी अपने दोस्तों के साथ शेयर कीजिए और इस सेना भर्ती के बारे में उन्हें भी बताइए, ताकि वो सेना की भर्ती में जा सके और अपना रजिस्ट्रेशन करवा सके। यानी 20 मार्च तक आप इस सेना भर्ती का रजिस्ट्रेशन है वो ऑनलाइन करवा सकते हो। और एक सेना की अपील है कि किसी के झांसे में ना आए और दलालों से रहे सावधान। कर्नल पटियाला ने अभ्यर्थियों से अपील की है कि वो किसी के झांसे में ना आए और दलालों से सावधान रहे। कोई भी व्यक्ति किसी अभ्यर्थी से संपर्क कर नौकरी लगवाने की बात कह कर पैसा मांगता है तो तुरंत पुलिस को सूचना दे। पटियाला ने यह भी कहा कि किसी को पैरवी सेना में नहीं चलेगी। तो दोस्तों ये साफ कर दिया है कि जो सेना के कर्नल है उसने कि किसी के दलालों की जो इसमें दाल नहीं गलने वाली है।
तो दोस्तों, यह है सेना भर्ती कार्यालय रांची है। सेना भर्ती रैली है केवल पुरुषों के लिए है। मोराबादी है, वो मैदान है रांची के अंदर। इसमें 5 अप्रैल से 18 अप्रैल तक ये सेना भर्ती रैली होनी है। झारखंड राज्य के सभी चौबीस जिलों के योग्य पुरुष उम्मीदवारों के लिए पाँच चार दो हज़ार बीस से अट्ठारह चार दो हज़ार बीस तक मोराबादी मैदान रांची झारखंड में यह सेना भर्ती रैली का आयोजन किया जा रहा है। ऑनलाइन पंजीकरण अनिवार्य है। पंजीकरण की दिनांक है पाँच दो दो हज़ार बीस से बीस तीन दो हज़ार बीस तक यह खोला कर ओपन है। रैली में भाग लेने के लिए एडमिट कार्ड इक्कीस तीन दो हज़ार बीस से चार चार दो हज़ार बीस तक आपकी रजिस्ट्रेशन ईमेल आईडी पर भेज दिया जाएगा। तो दोस्तों, यह है जो प्रेस नोट है, इसमें देख लीजिए आप इस सेना भर्ती की रैली के बारे में। आयु की गणना भी वो एक अक्टूबर उन्नीस सौ निन्यानवे से एक अप्रैल 2003 के बीच में की गई है। वो जो जनरल ड्यूटी है जीडी से, उनके लिए ये सेना भर्ती रैली आई है। और लंबाई की बात करें तो एक सौ उनसत्तर आपकी सेमी लंबाई है, तो आप इस सेना भर्ती में जा सकते हो। और वज़न है वो आपकी हाइट के अनुसार होगा। और चेस्ट है वो सतहत्तर सेमी प्लस पाँच सेमी फुलाव है। और दसवीं में आपको पैंतालीस परसेंट अंक है और प्रत्येक विषय में तैंतीस परसेंट अंक है, तो आप इस सेना भर्ती में जा सकते हो। और इसके बाद में सैनिक तकनीक है, उसके लिए भी टेक्निकल के लिए साढ़े सत्रह से तेईस वर्ष की आयु की गणना की गई है, वो एक अक्टूबर उन्नीस सौ संतानवे से एक अप्रैल 2003 के बीच में की गई है। इसमें हाइट भी है वो एक गुण सितर है और आपकी हाइट के अनुसार ही वजन किया जाएगा। और सतहत्तर सेमी प्लस पाँच सेमी फुलाव है और दसवीं और बारहवीं पास इसके अंदर आपकी होनी चाहिए। इससे जो योग्यता है वो इसके अंदर भौतिक, रासायनिक, गणित और अंग्रेजी विषय में पचास परसेंट मार्क्स होना ज़रूरी है और प्रत्येक विषय में चालीस परसेंट से अंक कम नहीं होने चाहिए। इसके बाद में सैनिक नर्सिंग, सैनिक तकनीक, इनके लिए भी वैकेंसी है, वो साढ़े सत्रह से तेईस वर्ष की आयु है। इस सेना भर्ती में लिपिक स्टोर कीपर तकनीकी है सभी के लिए यह सेना भर्ती साढ़े सत्रह से तेईस वर्ष की आयु की है और आपकी योग्यता के अनुसार ही इसमें चयन होगा। और इसके बाद में ट्रेडमैन भी है, दसवीं पास के लिए भी वैकेंसी आई हुई है। इसमें साढ़े सत्रह से तेईस वर्ष की आयु है और आपकी आयु की गणना एक अक्टूबर उन्नीस सौ तिरानवे संतानवे से एक अप्रैल 2003 के बीच में की गई है। इसमें आप दसवीं पास हो तो ट्रेडमैन के लिए फॉर्म अप्लाई कर सकते हो और आठवीं पास के लिए भी वैकेंसी आई हुई है। इसके लिए आपकी साढ़े सत्रह से तेईस वर्ष की आयु होनी चाहिए। इसमें copper cook, bar painter, decorate, mate waiter, मोची, टेलर व धोबी के लिए भी वैकेंसी है जो आठवीं पास के लिए आई हुई है।
और दोस्तों आपकी दौड़ की बात करेंगे तो दौड़ है वो आपको 1600 मीटर होगी रोन रनिंग, उसमें आपको समय है वो ग्रुप एक के लिए पाँच मिनट तीस सेकंड दिए जाते हैं और ग्रुप सेकंड है उसके लिए पाँच मिनट इकतीस सेकंड से पाँच मिनट पैंतालीस सेकंड तय किया गया है, जो सेना की ऑफिशियल वेबसाइट पर यह समय दिया गया है। परंतु इस समय से भी कम आपको समय वहाँ ग्राउंड में मिलेगा। तो दोस्तों इससे पाँच मिनट आप पंद्रह सेकंड या बीस सेकंड तक पहुँचोगे तो आपको साठ नंबर मिलेंगे और पाँच मिनट बीस सेकंड या इसके बाद में आप लगभग पैंतीस सेकंड है, पाँच मिनट पैंतीस सेकंड वहाँ तक पहुँचोगे तो आपको अड़चास नंबर मिलेंगे। और बीम है उसके लिए आपको दस बीम के चालीस, नौ के तैंतीस, आठ के सत्ताईस, सात के इक्कीस, छः के सोलह और इससे भी कम निकालोगे तो बीम आप सेना भर्ती से बाहर हो जाओगे। और नौ फीट का गड्ढा है वो पास होना अनिवार्य है, जिग जैग बैलेंस है वो पास होना अनिवार्य है। यह था जो आपकी शारीरिक दक्षता का ये ना आपका फिजिकल टेस्ट। इसके बाद में आपके डॉक्यूमेंट चेक हो गए, उसके बाद में आपके जो मेडिकल चेकअप होगा, उसके बाद में आपकी लिखित परीक्षा होगी, जिसके बाद में आपको सेना भर्ती में जाने का मौका मिल जाएगा। जो रांची सेना भर्ती रैली है कार्यालय, वहाँ से ये नोटिफिकेशन जारी हो चुका है। और इसमें आप भी अपने जो प्रमाण पत्र है वो देख सकते हैं, कौन कौन से डॉक्यूमेंट आपको लेकर जाना है। एडमिट कार्ड, फोटोग्राफ, शैक्षिक प्रमाण पत्र, आवासीय अधिवेशन प्रमाण पत्र, जाति, धर्म, विद्यालय चरित्र, चरित्र प्रमाण पत्र, अविवाहित और रिलेशनशिप है तो वो आपको सभी कर लेकर जाना है। एनसीसी प्रमाण पत्र है तो वो भी लेकर जाना है। आप किसी खेल कूद का आपके पास प्रमाण पत्र है तो वो आप ले जा सकते हो। उसके लिए राष्ट्रीय स्तर संबंध है वो भी होना चाहिए। विश्वविद्यालय पर स्पोर्ट है वो है, और भारतीय स्कूल है फाउंडेशन वहाँ पे भी है, सर्टिफिकेट चलेगा। और शपथ पत्र ये होना अनिवार्य है। आधार कार्ड आपके साथ होना अनिवार्य है। तो दोस्तों आपके लिए बड़ी खुशखबरी आई है जो भारतीय सेना में जाने वाले युवाओं के लिए ये सभी सेना भर्तियों में सेम ही डॉक्यूमेंट होने है। तो ओके दोस्तों, हमारा ये वीडियो कैसा लगा प्लीज़ कमेंट करके बताइए और अपने दोस्तों के साथ शेयर कीजिए ताकि उन्हें भी पता चले कि सेना भर्ती रैली आ चुकी है। और दोस्तों और आगे आने वाली सेना भर्तियों के बारे में जानने के लिए प्लीज़ हमारे चैनल पर आप कमेंट करके भी हमें पूछ सकते हो। ओके दोस्तों, जय हिंद, जय भारत।